नमस्कार, मैं हूँ खुशी लाल और आप देख रहें नए न्यूस लाइंग दिन्हों की खबरों को जानने से पहले नजर डालते हैं आज की सिल्खियों पर गिरडी में रही बैशाखे और हिंदू नववर्ष पतिपदा उत्सव की धूम प्रधान गुरुद्वारा में सिक समाज के लोगों ने माथा टेक कर दिया एक दूसरे को नववर्ष की बधाई समाज के आगड़ पर लगाया गया था कोविड वैक्सिनेशन कैम एक सौ लोगों ने लिया कोविड नववर्ष की अउसर पर सरसोती शुशु विद्या मंदिर में मनाय गया चैत्र शुक्ल प्रतिपदा उत्सव कोरुणा को देखते हुए साथगी के साथ एक दूसरे को दी गई नववर्ष की बधाई समाजिक संगठन सत्यार्थी फाउंडेशन ने सुरू किया बाल विवा प्रता रोखने का पहर गावा के सद्रा पंचायत के ग्रामीनों को किया जाप रुख चापा लगा कर ग्रामीनों से बाल विवा के खिलाब एक जूट रहने की की गई अपी और न्यूज लाइन में दिखा खबर कर से गावा के बिहोर पलवार का सूद लेने पहुँचे राची के विर्सा MMC संस्ता के प्रतिनेडी मंट मौके पर पहुँचकर हर संभाव मदद देने का दिया भरोसा अब खबरे विस्तार से डुम्री पुलिस ने मंगलबार को गुपत सूचना के आधार पर छापी मारी कर नकली शराब बनाने के फैक्टरी का उद भेदर किया है पुलिस ने मौके पर से दस पेटी नकली शराब के साथ एक ग्यक्ति को गिरफतां किया है दुम्रे के उत्रा खर्ण स्थित जरेडी पंचायर के कर्मा वहियार गाउंग के एक घर में छापे मारी कर नकली शराब बनाने के मिनी फैक्ट्री का उद्भेदर किया है पुलिस ने मौके पर से लगभग दस पेटी नकली शराब सहीत शराब बनाने में प्रयोक्त अन्य समान को जब्त करते हुए एक व्यक्ति को गिरफतार किया है बताया जाता है कि अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी मनोच कुमार के निर्देश पर दुम्रे पुलिस ने मंगलवार को छापे मारी अभियान चलाया इस दोरान कर्मा बह्यार निवासी रवी मरांडी के घर से नकली शराब बनाने का समान, बोतल पैकिंग करने का समान, दर्जनो कॉर्प, कुछ खाली बाटल, एक गैलन शराब बनाने का कलर, सहीत लगभग, दस कार्टून, एमपेरियर ब्लू ब्राउन का नकली शराब एस आई जेना बालमत्चू, विश्मनात उराओ, सहीत सेट 46 एवं जिलाबल के जवान शामिल थे रामनाव में सरहुल बर अमजान पर्व को लेकर नगर्थाना परिसर में शांती समीती की बैठक आयों जित्की गत बैठक में प्रशाशनिक अधिकारियों के अलावे छेत्र के कई गन्मान ये लोग उपस्ते थे बैठक में रामनाव में पूजा एवं सरहुल पूजा में किसी भी तरह का जुलुस या सभा के आयोजन पर प्रतिबंध लगाये चाने की बात कही गई नगरधाना परिसर में मंगलवार की शाम रामनाव में सरहुल पर रमजान पर्व को लेकर शांती समीती की बैठक आयोजिती गई बैठक की अध्यक्षता सदर इंस्पेक्टर आरिल चौधी ने किया चबकि मौके पर कई प्रशाशनिक अधिकारी मौजूद थे बैठक में सहरी छेतर के विभिन्न इलाकों की जन प्रतिनीधियों ने शांती समीती की बैठक में कई समस्याओं को रखा इस मौके पर सभी जन प्रतिनीधि ने प्रशाशन से रामनाव में सरहुल वर रमजान को देखते हुए अवैक सराप के विक्री पर रोक लगाने धार्मिक भावनाव को ठेश पहुचाने वाले अश्लीर गानों पर प्रतिबंध लगाने और डीजे बजाने में प्रतिबंध रखने की मांग की वही प्रशाशन ने लोगों से अपील किया कि रामनाव में पूजा एवं सरहुल पूजा में किसी भी तरह का जिलुस्या सभा का आयोजन पर प्रतिबंध लगाया गया है लोग अपने अपने घरों पर ही पूजा अर्चना करें इस दोरान समरीदन शील स्थानों पर पुलिस बल तैनात करने और स्थान ये लोगों का सहयोग लेने हुड़ंगियों पर नजर रखने की बात कही गए बैठक में कोविट को लेकर सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन का शक्ती से पालन करने की अपील की है रामनौमी सरहुल वर रमजान तेवहार के दोरा यदे किसी व्यक्ती के परिजन दिल्ली कॉलकाता आदी शहरों से अपने घर आते हैं तो उस व्यक्ती का कोविट जान जरूर करा ले आगामी रामनौमी पर चट पर और रामजान की महिना को देखते हुए थाना परांगर में शांती समीदी के बैठक आउजन किया गया इस बैठक में थाना चतर के गनमान लोग उपस्तित हुए सभी की दोरा सब्समति से हतेय किया गया कि सरकार के जो गैडलाइंस हैं कोविट नाइटिन के समन्द में उसका अलपालन सक्ति से किया जाएगा कोई भी वेक्ति सरकार के आदियस का अभिलना नहीं करेगा एकसो चुआलिस का हमारा मानना है कि जो एकसो चुआलिस धारा लगी हुई है हमारे सहर में उसका अलपालन पूर्णता हो और कोई भी वेक्ति विदावट मास्क में रहे जो भी सरकार के गाइडड़ैंस है उसके हिसाफ से कोई भी जुलूस या कोई भी वह खड़ा नहीं निकलेगा लोग अपने अपने मंदीरों में सब्सक्राइब करेंगे मंदिर में करेंगे मश्रीप में करेंगे जहां धार्मिक अस्थाले वहां करेंगे और किसी भी तरह का धार्मिक जुलुस नहीं निकलेगी थाना परवारी प्रेम लेंजे नुरा आज दाउन थाना परवारी श्री चौदरी जी के दुवारा सांती समीति के बैठक आगामी रामनमी बरवपूर लेकर अवजन की गई शांती समीति के लोग आये और यहां जो सरकार का आदेश है वो भी नेट्मिक जैसा परवाव है इस पोटक स्थिति है जो गाइड लेंग सरकार की होगी वो हम लोगों को अनुपालम करना है तो आज यही तक बात हुई कि करना समदी संदेश लोगों को देना है बचने और बचाने की बास हुई और मैं एक जाता है ठाना पर होने के नादे जैसे जैसे रोगने के लिए रोज मेरे दुवारा और एक चवराहों पर मास्क की चेकिंग लगाई जाती है और ऐसे लोग जो मनमाने पंग करते हैं वैसे लोगों करते हैं विकाटी जा रही है जैसे जैसे रोगने की बास है और बास है और हम लोगों ने यह नहीं होगा आपको चैती छाट भी जो अपने घर पे रहकर ही करना है और राम्रीमी में सभी परकार के जुरूस को प्रभली का इन्होंने बात कहा है और हम लोगों ने यह निरने लिया है कि जो गैडलाइन है जो इनके तरफ से जो हम लोगों मेसेज दिया गया है ये मेसेज में ग्रीडी वास्यों को भी देना चाहता हूँ कि जिस सरकार के गैडलाइन के हम लोगों को पालन करना है और राम्रूमी जिसे परको हम लोगों म पतिपदा पर समाज के लोगों ने एक दूसरे को शुब कामनाई देते हुए नववर्ष मनाया। इस दौरान मौके पर कोविड वैक्सिनेशन कैंप का आयोजन के आ गया। जिसमें 100 लोगों को कोरोना का वैक्सीन लगाया गया। सहर के स्टेशन रोड इस्थित परधान गुरुद्वारा में मंगलवार को सिख समाज की ओर से बैसाखी महापर्व कोरोना गाइडलाइन के साथ मनाया गया। इस दोरान हिंदू नववर्ष परतिपदा पर समाज के लोगों ने एक दूसरे को सुब कामनाय देते हुए नववर्ष मनाया। बताया गया कि इस दिन को खालसा सजन दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। कमेटी के मेंबर अमर्जित सिंग सलूजा ने जानकारी दे की आजी के दिन आरनपूर पंजाब से सिख समाज के दसवे गुरू गुरू गोविन सिंग साहब ने सिख समाज को पगड़ी, बाल, कड़ा आधी का रूल अपनाने को लागू किया था। तबी से सिख समाज इन सबी चीजों को धारण किये हुए रहते हैं। बैसाखी के दिन शुरू हुए नियमों को खुशी के रूप में धून धाम से हर साल मनाया जाता है। इस पावन दिन के आवसर पर गुरुद्वाया में कोरोना वैक्सिनेशन केंप का भी आयोजन किया इस दौरान 45 साल से उपर की लगभग 100 लोगों को कोरोना का वैक्सिन लगाया गया। मौके परसिक समाज की लोग भारी संक्या में उपस्तित थे। मौके हैं और साथ को भी दिनक्या है। हुआ अभ्लों के शीक समयाद के तरब से निया साल का वैसाकी का महान परम मनाया जा रहा है वाज जीols के दिन हम लोग निया साल मनाते हैं सभी हिंदू परिवार maior भी आज के दीन निया साल मनाते हैं यह बैसाथ कर दीन है, बैसाख की माइना मनार जाता है, आज के दिन हम नों इसको माते हैं खाल्था सुजणधिवस के नाम से इसको माना जाता है क्योंकि इसी दिन हम लोगे दसमे गरूगी हमें अजय केडि़ रफ शाली ब्ना जाता हुई उस दिन भाध दिनि editor कि रूपार्प के लिए कि राथ कआलि पुच्छाली बना जाता है, हम लोगे हम लोगे को ऐसे सजना थी तुम्दाम से किर्टन तरवार बाहर से रागी जताया हुए, सभी जो है सीख संकर्ट जो है सो जुम्दाम से मना रही है और इसको किर्टन का सरवन कर रही है कर रही है और इसको में आग जय तुम्दाम सेंगल को नुबश्टन की गई है और वह तर रहा है मेरा अंदाज है है कि कर्व करी करीव को पर सो नहीं हमैं के उखनया सहर के बरगंडा इस्थित सरस्वती शिशु मंदिर में चैत्र शुक्ल प्रतिपदा उत्सव धूंधाम से मनाया गया। प्राधानाचारे संजीब कुमार सिन्हा ने मा सरस्वती एवं मा भारती के समक्ष दीप चलाकर और पुस्प अरपित कर उत्सव को प्रारम्भ किया। और एक दूसरे को नवर्ज की सुपकामनाई देते हैं। इसी दिन ब्रह्मा जी ने स्रिष्टी की रचना की थी। स्रिजन का यहकारे सक्ति के माध्यम से हुआ था। ब्रह्मा एवं स्री राम जैसे पात्र बताते हैं की हमें किस तरह जीवन जीना है। मौके पर हडि संकर्ति वारी, कामेश्वर राय, सुबेंदू चंदन, गीता चरन पहाडी ने वर्ष परतिपदा के बारे में अपने अपना विचार रखा। कारेकरम में प्रमुख अजित कुमार मिस्रा, राजेंद लाल बर्नवाल, यग्यवल्लब सर्मा, नागमनी कुमार एवं समस्त आचारे दीदी उपस्तित। से पेड़ना लेना है कि हमें किस तरह जीवन जीना है। आजिनी के देन शकारी निक्रमा दिलते हैं। शको का मान मर्दन करते हुए हिंदू समराजिय को पुनरस्खापित किया। अग्यवारी आचारे दीदी में बताया है। कि मार्दावारी जीनी सीपर नाग सुनरी को पुझाता है। शेहर के प्रतिस्ठित बस्त्राले राजमंदिर सिल्क इंपोरियर लोगों के फ्यार और स्नेक सी लगातार बुलंदियों को छू रहा है। मंगलवार से मानिवर और रेमंड मील का नया शोरूम इसे परिसर में खुल गया। नय शोरूम में बहतरीन डिजाइनों का विशाल संग्रा उपलब्द है। ऐसे में शादी विवा के कपड़े की खरिदारी के लिए लोगों को गिरड़ी से बाहर नहीं जाना पड़ेगा। शहर के काली बाड़े स्थित राजमंदिर सिल्क इमपोरियर कपड़ा शोरूम में मंगलवार को मानिवर का नया शोरूम और रेमंड मील शोरूम का विदिवत उधगाटन हुआ। मौके पर छोटी बच्चियों शानवी और शनाया के हाथों फीता काट कर नया शोरूम का उधगाटन क्या गया। बताया जाता है कि नया शोरूम में इस बार से शहर के लोगों को शादी विवा के कपड़े के खरिदारी के लिए गिरडी से बाहर नहीं जाना पड़ेगा। अब शहर के राजमंदिर शोरूम में कम कीमत पर अच्छे तरह तरह के कपड़े उपलब्द होंगे। शोरूम में शेरवानी, कुर्ता पजामा, कोट पैंट, बलेजर आदी के नई डिजाइनों का विशाल संग्रह उपलब्द है। वही महिलाओं के लिए वेवाहिक लहंगा चुन्नी, साडिया, सलवार सूट भी एक ही छट के नीचे उपलब्द है। इस बाबत राजमंदेर शोरूम के संचालक विनोध खंडेलवाल ने बताया कि इस शोरूम में तरह तरह के वेवाहिक कारिकरम से संबंधित कपड़े अच्छे ब्रांड में उपलब्द है। मौके पर प्रमोत खंडेलवाल, विकास खंडेलवाल, पुनीत खंडेलवाल, मोनु कुमार आधी कई लोग मौजूद थें सेरवानी, दुफटे, धूतिया, शेरा, जैकेट, बहुत ही अच्छा कलेक्शन लेकर आये हैं यह नौल दब, और रेमंड की जो इक कलेक्शन है, फैवरिक से लेकर गर्मेट्स तक, पूरा कलेक्शन राजमंदिर शिल्क इंपोरियम कालिवाडी में अबलबल है, आप लोग जो करता है, जो कार्ष कर्म हुआ है उद्गाटन उफ़र मताईए, आज मैंने अपने सौप पे मानिवर सूरूं का उपनिंग किया है, मानिवर के साथ आपको सक्सेस रेमंड भी ब्रैंड अवेलेबल होगा, मानिवर में पूरी वराइटी मिलेगी, जिसमें आपको कुर् अवेलेबल होगी, रेमेंड की पुरी वराइटी अवेलेबल होगी, रेमेंड के तीनों ब्रैंड पार्क, पार्क अवेनियो, कलर प्लस सब वराइटी अवेलेबल रहेगी, पुरी रेंज में अवेलेबल है, ख्रीपी, सूट, कोट पैंड, ब्लेजर सब अवेलेबल रहे बैठक में संगठन को नए सीरे से मजबूत करने के साथ साथ भावी कारे योजना पर चर्चा की गई मौके पर संगठन से जुड़े कई पदाधिकारी वो कारे का ताम और जुनी थे अखिल भारते विद्यार्थी परिशत गिरडी कॉलिश इकाई और नगर इकाई की एक बैठक मंगलवार को बर्गंडा स्थित संकार याले में संपन हुई बैठक में संगठन को नए सीरे से मजबूत करने को लेकर चर्चा की गई बैठक का शुभारम दी प्रज्वलित कर भारत माता और युमाओ की प्रेड़नास्तोत विवेकानन्द की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर किया गया इस दोरान बैठक को समोधित करते हुए अकिल भारते विद्यार्थी परिशत के विभावी सह संयोजक कृष्णति वेदी ने कहा कि कोविड-19 के बढ़ते प्रपोप को देखते हुए पुरे गिरड़ी जिले में हर एक दिन मुखे चौक चाराहों पर समाज के लोगों को कोरोना को मात देने के लिए मास्क पहनने के लिए प्रेडित करना जरूरी है साथी सैनिटाइजर का नियमित प्रयोग करने के लिए जाकरुक अभ्यान के शुरूरात की जाएगी इस दौरान जरूरत मंदों के बीच मास्क समेट अन्य सामगरी का वितरन भी किया जाएगा बैठक में निर्ने लिया गया कि आगामी 14 अप्रील को भीमराव अंबेत कर जियनती साथगी के साथ मनाया जाए वहीं आगामी चैती छट पूजा में हर साल की तरह इस साल भी शहर के विभिन्न छट घाटों पर निशुल को दूद वितरन किया जाएगा बैठक में प्रदेश कारिकारणी सदस्य अविनाश बिश्वकर्मा, अभिशेक शर्मा, आशियस सिंग, नगर्शा मंत्री भोला राम, कॉलेज मीडिया प्रभारी अंकित राज, नगर एस एफडी प्रमुक रोशन चंद्रवंसी कॉलेज कारिकारणी सदस्य राजेश कुमार, सक्रियकार करताओं, नीशु पटेल, प्रवीन वर्मा, धिरेंदर ठाकोर, महेश वर्मा, संतोष कुमार, अभिशेक वर्मा, नंदकिशोर वर्मा, अजय कुमार, विवेग कुमार, रितिक चंद्रवंसी, कृष्ण ब्राहुल राना, कृष्णा कुमार, अभिजीत कुमार, शकल देव कुमार, दश्रत वर्मा, सुरेंद्र वर्मा, आधी कार्यकर्ता बैठक में उपस्तित रहें कोविट को देखते हैं, आसे हर एक दिन लोगों को माकस पहनने के लिए जागश की आगाँ, निमी तो सनीटाइज लागने के लिए उनसे अगरा किया जाए, प्योंकि अगर इस बीमारी से और जागुता नहीं लाए जाए तो बीमारी काफी देश सकती है, जो फेल वी रहे ह समाज में समाज के लोगों साघ्रा करती है कि निम्स साइंट्राइज अपने हांतों करते रहें माक्स पाहने और चोड़त पढ़ने पर ही घर से बाहर निकलें और इसी के निम्मितर आगामी चोगदो अप्रिल को जाटर भीवराम विदकर की जैनती मिनाई लिए गावप्रकन के मुफ्लीसी की जिन्दगी गुजार रहे बिर्होर परिवार का सूद लेने समाजिक संगधन बिर्सा MMC संस्था मौके पर पहुँचे बीते मंगलवार को ही नियूज लाइन दी बिर्होर परिवार की बदहाली से जुड़े खबर को प्रमुकता से चलाया था खबर चलने के बाद संस्था के लोग गंभीर हुए और मौके पर पहुचकर हर संभाव मदद देने का भरूसा दिया गावप्रकन मुख्याले से महच एक किलोमीटर दूरी पर बसा बिर्होर परिवार को सरकारी सुविधा के नाम पर मात्र एक राशन कार्ड मिला है राजसरकार वकेंद्र सरकार हर साल बिर्होर परिवार के नाम पर लाखों रुपए खर्च करती है मगर गावप्रकन के बिर्होर इस लाब से आज भी वंचित है नियोजाइन में खबर चलने के बाद बिर्सा MMC संस्था के रोहित कुमार भारती ने मंगलवार को बिर्होर के जोपड़ी में पहुँचकर जानकारी ली इस दौरान उन्होंने बिर्होरों को आश्वस्त किया कि बहुत जल सभी बिर्होर को विद्वा वर्धा पेंशन दिया जाएगा साथी अठारा वर्ष से अधिक उम्र के सभी को छात्र विर्ती दिया जाएगा सरकार की ओर से बिर्होर जाती के लोगों के लिए बहुत कुछ दिया जाता है समस्या यह है कि इन लोगों को उसकी सुविदा नहीं मिल पा रही है उन्होंने कहा कि न्यूजलाइन चैनल के माध्यम से जैसे ही पता चला कि यहां के विरहोर परिवार सरकारी सुविदा से वंचित है तो संस्था इस मामलेस में गंभीरता दिखाते हुए दूसरे दिन ही पहुश कर विरहोर परिवार के सारी समस्याओं से अवगत हुई और राची MMC संस्था के आफिस में आविदन भेज कर जल से जल वंचित लोगों को आवास पेशन आदी सुविदा मुहया कराये जाएगा उन्होंने कहा कि गिरडी जिले के कुछ ही प्रखंड है जहां विरहोर जाती के लोग रहते हैं मौके पर विर्शा MMC संसा से जुड़े कई लोग मौजूद थे गाउँ में विरहोर जाती के आदिन जाती के लोग रहते हैं मिलता है और यहां पर आने के बाद जानकारी मिला की उनके उनको आवास का एक किस्ट भी मिला है लेकिन उनको पता नहीं है कि उनके एकाउंट से पैसा कैसे निकला और ये बहुत गंभीर मामला है मानले जिए आदिम जन्जाती के लोग बहुत कम संख्या में रागया हैं इनको बचाना हम लोग का कर्तब है और इन कोशिस करेंगे हम कि जतना सहयता हो सके हम संस् सारी मुहिया हम लोग जल्द से जल्द इनको उफलक कराएं जिए ग्रावना में सरहुल बर रमजान पर्व को लेकर मंगलवार को गावाथ हाना परिसर में शांती समीती की बैठक आयो जित की गई बैठक में सभी समुदाय से जुड़े गनमानी लोग उपस्रित थे गावाथ हाना परिसर में रामनमी पूजा को लेकर मंगलवार को सांती समीती की बैठक आयो जित की गई बैठक की अध्यक्षताद हाना प्रभाडी सूरज कुमार में की मौके पर सभी समुदाय के गनमानी लोग सामिल हुए इस दारान रामनमी पूजा, सरहूल वरमजान के दारान सराब विक्री पर परतिबन भी लगाने, दूसरे समुदाय के धार्मिक भावनाओं का ध्यान रखने वा कोरोना का संक्रमन तेजी से फैल रहा है इस पर ध्यान रखने की बात कही गई रामनमी पूजा, एउन सरहूल पूजा में किसी भी तरह का जुलूस या सभा का आयोजन नहीं करने की बात कही गई बैठक में कहा गया कि लोग अपने अपने घरों पर ही पूजा अर्चना करें समेधन सील अस्थानों पर पुलीस बलतैनात करने और अस्थानी लोगों का सहयोग लेने हुर्दंगियों पर नजर रखने आदी पर विमर्ज किया गया इस दावरान थाना प्रभारी सूरज कुमार ने पुजा के दावरान निर्धारी डेसिबल पर ध्वनी विस्तारक यंद्र का प्रयोग करने का निर्देश देते हुए कहा कि संप्रदाईक सोहर्थ बिगारने वाले गानों एवं सराब दिक्री पर पूर्ण रोप से प्रतिबंध रहेगा सांती समिती के सदस्यों से सरकार की गाइड लाइन पालन करने का निर्देश देते हुए भीर भाड नहीं करने, मास्क लगाने, सोचल डिशेंसिंग का पालन करने का निर्देश दिया मौके पर S.I. दिनीप कुजोर, ललित पांडे, वहाब खान, कहाय राम, गावा प्रधान अनुरूपा देवी, अजय रंजन, जीब सदस्य राजेंदर चौधरी, प्रधान प्रवीन कुमार, विजय यादव, दिनेश पांडे, सब्दर अली, सुभम भानु, मर्गूब आलम, भीम रविदास, दिनेश सिंग, पिकेट भवानी सिंग, बिर्जू राना, जैप्रैसाद, प्यारे सिंग, भगवान दास वर्मवाल, अभिमन्यू रजवार, समेट दर्जनों लोगों बस्थित थे गावा प्रखन के 17 ग्राम पंचायतों में चौपार के माध्यम से बाल विवाह को रोपने की कवायत शुरू हो गई है मंगलवार को सत्यारती फाउंडेशन के सहयोग से कई पंचायत में चौपार लगा कर ड्रामिनों से बाल विवाह के खिलाब एक जूट रहने की अपिल की गई सादी का सीजन सुरू हो जुका है, बाल विवाह के मामले इसी सीजन में ज्यादा सामने आते हैं इस सामाजिक कुरीतियों को तब ही खत्म किया जा सकता है जब समाज के जवाब दें लोग इसे अपना सामाजिक दायतों समझेंगे मंगलवार को गावा प्रखंड के पसनार पंचायत के सुदूरवर्ती बाल मित्र गारी साख, बल्थरवा, अंतरो पंचायत के बाल मित्र ग्राम अंतरो और नगवा पंचायत के बाल मित्र ग्राम ककमारी में चापाल के माद्यम से बाल विवाह जागरुपता कारेकरम चला कर ग्राम पंचायतों के द्वारा बाल विवाह ना करने की अपिल की जा रही है पसना और ग्राम पंचायत के मुख्या परतिमिदी अजे साव ने कहा की बेटियों को पहले पढ़ाएं उसके बाद साधी की बात करें सुदूद वर्ती गाउं में बाल विवा के मुद्वे हम लोग क्यालास सत्यार्थी सिंद्रेन फांडेशन के साथ मिलकर लोगों को जागरूप कर रहे हैं प्राम पंचायत माउडा की मुख्या परतिनीदी देश पांडे ने कहा की बेटियों को भार ना समझें बाल विवा की सुचना समाज के प्रभूद लोगों को उपलब्ध करवाएं समाजिक संगठन उसे हर हाल में रोकेंगे सत्यार्थी फांडेशन के साथ स्थानिये लोग कदम से कदम मिला कर चलने को तयार है पंचायत के मुख्या परतिनीदी मुहमद मिराजुद दिन ने ग्रामीनों से बाल विवा के खिलाब एकजुट रहने की अपिल की चौपाल का संचालन सुरेंद्र कुमात्री पाठी और धन्यवाद ग्यापन उधे राय के द्वारा किया गया मौके पर रमेश हसदा, मुनील कुमार, मनोज रजवार, कलवा देवी, राहुल राजवन सी, सम्मंदित गाओं की आंगिनबाडी सेविका, वार्ड सदसी, कैलाज सत्यार्थी, चिल्डेन फांडेशन के मौहमद आरिफ अंसारी, स्री राम कुमार, सुरेंड सिंग, अनिल कुमार, सहिद, सैक्डो की संख्या में ग्रामिन और बाल पंचायत के बच्चे मौजुद रहे बाल बिवा, सामाजी का पराद है, हम लोग बाल बिवा के खिलाफ अभियान चलाएंगे और हर बच्ची को अधिक से अधिक पढ़ाने का संकल्प लेते हैं बैठक कर रहे हैं, बैठक के माध्यम से अपना परचार परचार कर रहे हैं, शिच्चा को आगे बढ़ाने के लिए, बाल मजदूरी बंद करने के लिए, बाल बिवा को बंद करने के लिए और इसमें हम भी यह हम जोगदान दे रहे हैं कि बाल बिवा नहीं हो और नहीं हो जोरान एक सब्दाक के अंदर पानी शुरू नहीं होने पर आंदोलन करने का अल्टीमेट अभिया गया गिरिडी नगर निगम के वार्ड नंबर 32 की बरवाडी स्थिक गानी नगर में पिछले चार महीने से पेजल समस्या से लोग जूज रहे हैं निगम द्वारा इलाके में पाइप लाइन बिछा दिया है कुछ महीने तक नियमित पानी सप्लाई होता रहा लेकिन पिछले चार महीने से पानी सप्लाई बंद पड़ा हुआ है पानी नहीं मिलने से इस्थानी लोगों में काफी आक्रोस है मंगलवार को माले के एक परतिनीली मंडल पिडित लोगों से मुलाकात की इस दोरान लोगों ने माले नेता राजे सिंधा से पानी की समस्या को दूर करने का अनुरोद किया मौके पर मौजूद श्री सिंधा ने आस्वस्थ किया कि चार से छे दिनों के अंदर पानी सप्लाई सुरू नहीं किया गया तो माले के बैनर तले उग्र आंदोलन किया जाएगा आंदोलन के दिन वाट कमिस्नर को लेकर और नगर निगम प्रांगन का घिराओ किया जाएगा अभी हम लोग आये हैं बरवाडी के नीचे वाले महले में गाजी नगर नाम है और यहाँ पे लगबग चार मैनों से पानी नहीं है जैसा कि आपको पता है कि पानी के बिना एकदम जीवान अधूरा है और इस लोग कितना पर प्रयास कर रहे हैं कई बार प्रयास कर रहे हैं कई बार वर्ड कमिशनर को बोल रहे हैं यहाँ पे लेकिन अगर निकम को हम आवेदन देंगे भागपामाले के तरफ से और अभी तुरंट अभी हाल के दिनों में जो मोहनपूर एरिया है उस जगह पेशी तरह धाई साल से पानी नहीं जा रहा था हम लोगों ने भागपामाले के तरफ से पहल की और फंद्र दिनों में महां इतना पानी आता है कि सब खूस है हम वही चाते कि इस इलाके में भी अलग चाभी लगा दिया जाए अगर आप बहाना करते हैं कि ये उचाई वाला जगह है तो इसको तुरंट सुधारा जाए गिरडी सदर प्रखंट सा अंचल कार्याले में मुख्या संग तली एक दिवस्या सांकेतिक धर्णा प्रदर्शन किया गया मौके पर कई पंचायत के मुख्या मौजूद थे धन्ना की अध्यक्षता गिरडी प्रकंड मुख्या संग की अध्यक्ष भागिरत मंडल की अध्यक्षता में किया गया इस दोरान मुख्या संग ने विभिन्न मांगों को लेकर एक पत्र उपायुक्त के नाम सदर बीडियों को सौपा मुख्या संग मंडल ने मांग किया कि प्रकंड गिरेडी के सभी ग्राम पंचायतों में भिशन गर्मी को देखते हुए खराब पड़े चापनल की मरमती जल्द से जल्द किया जाए आवास योजना को चालू कराकर गरीबों को प्रधानमत्री आवास का निर्मान शुरू किया जाए ग्रीन कार्ड में छूटे योग्य लाभुकों का नाम बढ़ाया जाए आधी मांगे मुख्य रूप से शामिल हैं प्रतेक पंचायत में तीन योजना का क्रियान वयन किया गया था जिसमें जल्मिनार, स्ट्वीट लाइन और थाईवर ग्लो शामिल है सरकार बदलने के बाद भी यह काम चल रहा है जिसमें किसी भी प्रकार का अनुचित कार्य नहीं किया गया लेकिन पंचायत के मुख्याओं को भैभीत करने का प्रयास किया जा रहा है जो सरासर गलत है मौके पर महिशलूंडी पंचायत के मुख्या हरगोरी साव परसाटान मुख्या निर्मल प्रशाद वर्मा मुम्ताज अनसारी, शंकर कुमार दास, मुन्नालाल, रूबी पांडे, यशोदा देवी आधी कई पंचायत के मुख्याओं जन प्रतिनी धीव पस्तित थे जब सरकार बदलेगी, एक सरकार बनवाएगा, एक सरकार उस पर जाज बठाएगा इस तरह हम सोसन, हम मुख्याओं पर जो सोसन करता है, इसके ब्रोद माज हम लोग, पूरे जहारखंड में मन्हाज हम गिरिडी जिला की बात करता हूं, मैं गिरिडी जिला के सभी परखंडों में आज मुख्याओ दोरा जर्मा दिया जा रहा है और मैं इतना जरू कहना चाहूंगो मानिय उपाइक महोदे को कि आप जाज करा है इस पर अगर हम दोसी है तो निश्चित पर करवाई हो लेगिन आपके दोरा जो गाइडलान था वह एस्टीड लाइट आइस तूरे जहां जा लगा है बीस पंचातों में लगा है हमारे गिरिडी परखंड में पास पंचाइब लगा और परखंडों में जलता भी नहीं है इसमें हम लोग को मुख मांगे है कि सरकार के द्वारा गाइडलाइन के अनुसार चित्थी निर्गत किया गया है और उसी चित्थी के तहथ हम लोग उसकाज को किये और उसके बाद भी जो सरकार का टेक्निकल हैंड है जो विभागिये पदाधिकारी है उनके द्वारा किरियावन किया गया है उसके बाद भुक्तान किया गया है लेकिन अभी जो पत्तमान में देखा जा रहा है कि मुख्याओं को भैवित करने के ख्याल से लोगों की जाच कि आन तरह तरह की बाते को लाकर मुख्याओं को भाइबीत किया जा रहा है जो की एकदम अनुचित है जब सरकार के गाइडलाइन के अनुसार हम लोगों ने सारा कार्ज किया है उसका चिटी उपलब्ध है और प्रेसर बना के काम करवाया गया और आज फिर भाइबीत करके मुख्याओं को सोसन करने का जो काम किया जा रहा है वो अविलंब बंद होना चाहिए नहीं कहा कर मैं अपनी बातों को श्राब